Hello dear students, Delhi University की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन देखने के लिए मिला है जो 12 दिसंबर 2020 से एग्जामिनेशन शुरू करने को लेकर है। तो चलिए देख लेते हैं आखिरकार ये किस प्रकार का नोटिफिकेशन आया है। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा, हम जो हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जब आप यहाँ पर नीचे देखोगे तो नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में सीधा सीधा लिखा हुआ है conduct of examination for third semester, fifth semester और आपका सेवन्थ सेमेस्टर 2020 और 21। ठीक है, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेना चाहो ले सकते हो। तो कंडक्ट ऑफ Examination थर्ड और फिफ्थ और आपका सेवन्थ सेमेस्टर 2020 और 21। ठीक है जी, तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा हमारे सामने PDF। तो देखिएगा ये इस प्रकार का PDF खुल जाएगा। ये जानकारी देखिएगा आपके लिए बतानी बहुत ज़रूरी थी, इसलिए मैंने सोचा कि आपको लिए एक वीडियो बना लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है 26 अक्टूबर 2020 डेट लिखी हुई है और रेफरेंस में देखिएगा यहाँ पर सीधा सीधा लिखा हुआ है, अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो conduct of examination for third, fifth और seventh semester along with essential repeat. देखिएगा जो स्टूडेंट फर्स्ट सेमेस्टर में और आपका थर्ड सेमेस्टर में या फिफ्थ सेमेस्टर में भी मान लीजिएगा वो दोबारा से उनकी गैप ईयर है, मतलब कि रिपीट हो रहा है, या मैं यूँ कहूँ इसेंशियल रिपीट है, या वो फेल हो गए थे वगैरह वगैरह, बहुत सारे कारण हैं, या पेपर नहीं दे पाए थे, तो उनके भी जो पेपर हैं वो भी इसी साल होंगे। ठीक है, इसी दौरान होंगे दिसंबर वाले सीज़न में। तो देखिएगा यहाँ पर सीधा सीधा लिखा हुआ है एग्जामिनेशन कंडक्ट ऑफ थर्ड और फिफ्थ और सेवन्थ सेमेस्टर। देखिएगा सेवन्थ सेमेस्टर उनका होता है जिनका आपका ज़्यादा साल का कोर्स होता है, उनके दिल्ली यूनिवर्सिटी में लगे हुए हैं। तो देखिएगा यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो academic session 2020-21 in view of COVID-19 pandemic. तो देखिएगा यहाँ पर सीधा फर्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पे इन्होंने लिखा है जो हमारा थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं और फिफ्थ सेमेस्टर के और हमारे सेवन्थ सेमेस्टर के, ठीक है, वो इसेंशियल रिपीट कर रहे हों या रेगुलर कॉलेज के हों, चाहे वो SOL से हों चाहे NCWEB से हों, उनके एग्ज़ाम जो हैं 12 दिसंबर 2020 से शुरू हो जाएंगे। ठीक है जी, और आपके एग्ज़ाम जो हैं जो 2 सीज़न में होंगे, यानी कि दिन में 2 बार हो सकते हैं और संडे वगैरह का दिन भी मिलाकर, और 3 घंटे का आपको समय मिलेगा। ठीक है, और जो डेट शीट है वो आपकी नवंबर के फर्स्ट वीक तक आ जाएगी। ठीक है, इन्होंने फर्स्ट वो पैराग्राफ में ये चीज़ें बता रखी हैं, चाहे आप एक्स स्टूडेंट हो, चाहे रिपीट ईयर हो आपकी, ठीक है, या इसेंशियल रिपीट मतलब कि, या आपकी बैक आ गई हो, तो भी आपको एग्ज़ाम इसमें दे सकते हो अपने इस वाले सीज़न में 2020-21 दिसंबर वाले में। ठीक है जी, और देखिएगा यहाँ पर ही सेकेंड अगला पैराग्राफ कहते हैं कि कोविड-19 पेंडेमिक के कारण आपको सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान में रखते हुए आपको एग्ज़ाम देना है, लेकिन यहाँ पर आपको दोनों ऑप्शन की देने की बात करी गई है। ठीक है, यहाँ पर जैसा कि इन्होंने बता रखा है सितंबर 2020 में इन्होंने जैसे पहले एग्ज़ाम लिया था ओपन बुक एग्ज़ाम, इसी तरह से ही होगा। और ये सभी के लिए है, जो स्टूडेंट मान लीजिएगा आपके फर्स्ट सेमेस्टर में जिनकी बैक वगैरह आ गई थी या वो थर्ड ईयर वगैरह के थे, ठीक है, तो उन सभी के स्टूडेंटों के भी एग्ज़ाम इस वाले फेज़ में आप कंडक्ट करा सकते हो, अपने ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा यूजी और पीजी प्रोग्राम्स के लिए है और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो ऑनलाइन एंड ऑफलाइन, ठीक है, आपको दोनों सर्विसेज मिलेंगी, यानी कि ओपन बुक एग्जाम भी दे सकते हो या फिजिकल मोड के द्वारा आप अपने इंस्टीट्यूट या अपने कॉलेज में जाकर भी आप प्रोवाइड कर मतलब कि एग्ज़ाम दे सकते हो। और देखिए यहाँ पर सीधा सीधा और लास्ट से पहला पैराग्राफ में लिखा हुआ है ऑल एक्स स्टूडेंट, ठीक है, जिनके पास CBCS system लागू है और जो एक्स स्टूडेंट है दिल्ली यूनिवर्सिटी के, ठीक है, उनके लिए भी ये यही प्रोसीजर लागू होगा और आपका भी ओपन बुक एग्ज़ाम लगाया जाएगा और या आपका ऑफलाइन लगाया जाएगा, ठीक है। आप दोनों में से कोई सा भी लेना चाहो वो ले सकते हो और आपके ऊपर भी यही चीज़ें सिलेबस जो आपका दिया गया है स्कीम है, यानी कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अंदर उसी के अकॉर्डिंग आपका एग्ज़ाम होगा। यहाँ पर दे रखा है सीधे सीधे ओपन बुक एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो है आपका यूजी के लिए फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर तक, यानी कि नवंबर के पहले सप्ताह तक आपकी सारी जानकारियाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर देखने के लिए आपको मिल जाएंगी यूजी के रिगार्डिंग। और पीजी के रिगार्डिंग जो है नोटिफिकेशन आपको रेस्पेक्टिव जो आपका डिपार्टमेंट सेंटर है फैकल्टी वहाँ से आपको मिल जाएगी, ठीक है जी। और यहाँ पर आगे इन्होंने लिखा है किसी भी ऑथेंटिक जानकारी के आप दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर विजिट करिएगा, सोशल मीडिया वगैरह मैसेज का किसी का भी यहाँ पर ऑथेंटिक नहीं माना गया है, तो आप ऑथेंटिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर इसका मोटा मोटा यही है। अगर मैं आपका यहाँ पर देखिएगा बता दूँ, देखिएगा इन्हें एग्जाम की बड़ी जल्दी पड़ रही है क्योंकि अभी तक तो देखिएगा SOL वालों के रिजल्ट भी नहीं आए हैं और यहाँ पर ये एग्जाम की वो कर रहे हैं, कितने बच्चे परेशान हो रहे हैं बीए प्रोग्राम वालों के फर्स्ट ईयर के जो हमारे थे जिन्होंने असाइनमेंट दिया था, और यहाँ पर इन्होंने सीधा सीधा लिख दिया है कि NCWEB और SOL दोनों के लिए लागू होगा, 12 दिसंबर से एग्जाम ले रहे हैं, एक फर्स्ट वीक नवंबर तक इनकी डेट शीट रिलीज हो जाएगी। आखिरकार वो बच्चे कैसे करेंगे जिनका अभी तक वो रिजल्ट ही नहीं आया, उन्होंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं है। जो रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट हैं भाई वो तो थोड़ा बहुत पढ़ पा रहे हैं, ठीक है, उनकी ऑनलाइन क्लास लग रही है माइक्रोसॉफ्ट टीम पे, लेकिन जो हमारे NCWEB के स्टूडेंट हैं और जो हमारे SOL के स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी अभी मतलब कि असाइनमेंट दिया था, आखिरकार उसका कैसे होगा? दिल्ली यूनिवर्सिटी को ये मेरे हिसाब से ये गलत डिसीजन है। खैर कोई नहीं, हमारे पास जो है ये जानकारी आई थी, मेरा उद्देश्य था कि वीडियो बनाना। और देखिएगा आप दिल्ली यूनिवर्सिटी को मेल करिएगा जो भी चीज़ें हो सकें कि भाई आपका मतलब कि क्या है, वरना रिजल्ट वगैरह की जल्दी से जल्दी वो करें, रिजल्ट भी अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है फर्स्ट ईयर वालों का, SOL वालों का। और यहाँ पर इन्होंने सीधा सीधा लिख दिया है कि 12 दिसंबर 2020 से हम जो है आपके एग्जाम लेंगे और इसमें जो है SOL सीधा सीधा लिखा हुआ है, स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग और नेशनल वुमेन एजुकेशन बोर्ड जो हमारा है, ठीक है, वो मैं उनका भी इसमें शामिल है और SOL का भी शामिल है, और यूजी और पीजी सभी का ही होगा, थर्ड सेमेस्टर और आपका फिफ्थ सेमेस्टर और आपका सेवन्थ सेमेस्टर, ठीक है। जो आपके सेकंड ईयर के स्टूडेंट जो अब आए हैं सेकंड ईयर में उनका थर्ड सेमेस्टर का होगा। तो इस तरह से इन्होंने बता रखा है। और 12 दिसंबर से एग्जाम लेने की बात कर रहे हैं। देखिएगा ये डिसीजन सही है या गलत है वो भी आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में खुद बता दीजिएगा। अभी तक जिन स्टूडेंटों के रिजल्ट नहीं आए आखिरकार उनका कैसे होगा। तो यही थी वीडियो, देखिएगा आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा, मैं यही कहना चाहूँगा। और तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, thank you.